दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात कर लेते हैं कि आप अपने Redmi Note 8 Pro में कैसे blacklist में से नंबर निकाल सकते हैं। तो बहुत सिंपल तरीका होने वाला है, आपको डायलर पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको देख लेना, आपको लगता है कि हाँ भाई ये नंबर ब्लॉक लिस्ट में है तो आप सिंपल उस पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ से आप नीचे जाएंगे तो उस नंबर पे यहाँ पे अनब्लॉक लिखा आएगा, तो अनब्लॉक पे क्लिक कर देना। उसके बाद यहाँ से ये नंबर आपका अनब्लॉक हो जाएगा। जो अगर ब्लॉक नहीं है आपका नंबर तो यहाँ पे ब्लॉक लिखा आएगा, जो अनब्लॉक मतलब ब्लॉक है तो यहाँ पे अनब्लॉक लिखा आएगा, ठीक। तो ये चीज यहाँ पे हमसे पहचान सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे चेक कर लेते हैं कौन कौन से हमारे नंबर ब्लॉक लिस्ट में है। तो उसके लिए आप सेटिंग्स में जाएंगे, उसके बाद यहाँ पे आपको नीचे जाना है, ब्लैक लिस्ट पे क्लिक करेंगे, ब्लॉक लिस्ट पे, और यहाँ पे आप चाहे तो ब्लॉक लिस्ट को पूरी को ऑफ कर सकते हैं। अब यहाँ पे कोई भी नंबर जो है आपका ब्लॉक नहीं होने वाला, ठीक है, यानी कि कोई भी नंबर ब्लॉक भी है तो वो अपने आप ही निकल जाएगा या मतलब ब्लॉक लिस्ट में रहेगा ही नहीं वो। तो आप इसको इनेबल कर सकते हैं। यदि आप एक एक नंबर को इनेबल निकालना चाहते हैं तो वो आप निकाल सकते हैं। सबसे पहले एसएमएस ब्लॉक लिस्ट की बात कर लेते हैं। यदि आप चाहते हैं कि स्ट्रेंजर से कोई कॉल मैसेज वगैरह आए तो ब्लॉक हो जाए तो वहां से आप ब्लॉक कर सकते हैं, और अगर अदरवाइज अलाउ कर देंगे तो अलाउ भी आप कर सकते हैं। तो ये चीज आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं। वैसे मैंने अलाउ कर रखा है तो यहाँ पे कोई दिक्कत हमको है ही नहीं। उसके बाद यहाँ पे कीवर्ड ब्लॉक लिस्ट हो गया, तो यहाँ पे आपने कोई नंबर ब्लॉक, ब्लॉक लिस्ट में डाल रखा कोई कीवर्ड, तो उसको आप यहाँ से एडिट कर सकते हैं और डिलीट भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ से इनको डिलीट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे कोई ऐसे कीवर्ड है जिनके आप चाहते हैं कि हाँ भाई इनसे मैसेज आए, तो वो भी आप यहाँ से कर सकते हैं डिलीट उनको भी, जो कि सिर्फ उनसे ही मैसेज आते थे। और यहाँ पे ब्लॉक लिस्ट में ब्लॉक लिस्ट जो मिलती है आपको यहाँ पे मिलते हैं ब्लॉक्ड नंबर्स। तो ये वाला कॉन्टेक्ट मेरे ब्लॉक लिस्ट में डला हुआ है। यदि मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो उसके बाद क्लिक करने के बाद चाहे तो मैं इसको एडिट कर सकता हूँ। एडिट करने के बाद क्या होगा, मैं चाहता हूँ कि इसके एसएमएस तो आ जाए मेरे पास, ठीक है, और मेरे कॉल ना आए, तो मैं क्या करूंगा, कॉल को एसएमएस को तो ऑफ कर दूंगा, ब्लॉक एसएमएस को ऑफ, तो हमें एसएमएस तो आ ही जाएंगे लेकिन कॉल मेरी ब्लॉक रहेंगी। तो मैं इन दोनों को चाहूंगा तो इन दोनों को भी ऑफ कर सकता हूँ, लेकिन यहाँ से ये होगा नहीं। तो आप क्या करेंगे, इसको यहाँ से डिलीट अनब्लॉक पे क्लिक कर देंगे। अनब्लॉक पे करने के बाद आपका ये नंबर जो है अनब्लॉक लिस्ट में अनब्लॉक हो जाएगा। उसके बाद आप चाहते हैं कि ये नंबर एक है इसी पे कॉल आए, बाकी के नंबर पे आपकी कॉल आए ना, तो वो भी चीज़ आप यहाँ से रिमूव कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ थी जो मैं आपको बता रहा था। इस तरीके से आप जो ब्लॉक लिस्ट में से नंबर निकाल सकते हैं Redmi Note 8 Pro में। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में बताना। वीडियो अच्छी लगी लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को प्रेस कर देना। चलिए गाइस बाय।